देखो भाई, जो आज का टॉपिक है एंड जिन पॉइंट्स पे मैं कमेंट करने वाला हूं उनको प्लीज आप ध्यान से सुनना। सुनने की बात कर रहा हूं, देखने की नहीं। अपना काम करते रहो, लेकिन जो मैं बोल रहा हूं उस पर थोड़ा सा ध्यान देना। देखो आप सभी को पता है कि नेटफ्लिक्स पर एक के ड्रामा चल रहा है इस समय जिसका नाम है destined with you. भाई जब इसका पहला एपिसोड मैंने देखा था तो मैंने अपना इनिशियल रिएक्शन इस वीडियो में दिया था एंड उसी वीडियो में मैंने बोला था कि जब मैं इस सीरीज के चार एपिसोड खत्म कर लूंगा तो मैं आपको ज्यादा क्लियरली चीजों को क्लियर कर पाऊंगा इस चीज को लेकर के। एंड अभी इस सीरीज के भाई चार एपिसोड आ चुके हैं जिसको मैंने देख के खत्म कर दिया है। बाकी इस सीरीज की जो बेसिक डिटेल है, I mean कितने एपिसोड आएंगे, कहानी में क्या देखने को मिलेगा, इन सब डिटेल के लिए आप मेरी पिछली वीडियो को फॉलो कर लेना। लेकिन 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 यहाँ पर मैं जो पॉइंट्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं उन पर मैं कमेंट करने से पहले बता देता हूं कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। मे बी अगर आप सीरीज के एक्टर या एक्ट्रेसेस के फैन हो गए तो मेरे जो पॉइंट्स है थोड़ा बहुत आपको हर्ट भी कर सकते हैं, तो उसके लिए पहले से ही सॉरी। लेकिन पर्सनली इस सीरीज के परफॉर्मेंस को लेकर के मुझे अंदर से डर लग रहा है एंड उसका पहला रीजन ये है कि भाई series to be honest personally मुझे अभी तक इंगेज अपने साथ नहीं कर पाई। जिस हिसाब से इस सीरीज में कैरेक्टर को दिखाया गया इन चार एपिसोड में ठीक है, इंटरेस्टिंग टू वॉच है, लेकिन जो उनमें एक इंगेजमेंट होनी चाहिए अनफॉर्चुनेट भाई पता नहीं क्यों बट मुझे फील नहीं हुआ। दूसरी चीज, मैंने अपने पहले वीडियो में बोला था कि मैं इस सीरीज के रोमांस में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूं क्योंकि भाई जो सीरीज का रोमांस का पोर्शन है वो रेगुलर टाइप का फील हो रहा है। लेकिन इस सीरीज में एक चीज थी जिसके लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड था, वो है रेड हैंड की मिस्ट्री, मतलब जो फैंटेसी का एलिमेंट है। बट प्रॉब्लम यह है कि इन चार एपिसोड में अभी तक उसको लेकर के बहुत ज्यादा कुछ बात नहीं की गई। एंड देखो ये मेरे पॉइंट्स हैं, बट मैं चाहता हूं कि जो ये सीरीज आने वाले एपिसोड में जो मैं पॉइंट्स बोल रहा हूं उन पर मुझे ये गलत साबित करे, अभी भाई शायद इस चीज को आगे देखने में मजा आएगा, अदरवाइज भाई सीरीज मुझे अभी तक मिक्स फीलिंग दे रही है। बाकी यहाँ पर समझना, मैं एंगेजमेंट की बात कर रहा हूँ, इसके स्टोरी टेलिंग के प्रोसेस की बात कर रहा हूँ जो कि थोड़ा सा डिस्कनेक्टेड टाइप का फील हो रहा है। नेक्स्ट चीज, अभी तक इन चार एपिसोड में मुझे जो चीजें अच्छी लग रही हैं वो है एक्टर्स की परफॉर्मेंस, जिस हिसाब से वो अपनी चीजों को प्रेजेंट कर रहे हैं या फिर जो उनके रिलेशनशिप डायनेमिक्स वगैरह दिखाए गए वो काफी बढ़िया लग रहे हैं। सेकंड चीज, जो सीरीज की प्रोडक्शन वैल्यू है उसमें भी वो डिसअपॉइंट करती हुई दिखाई नहीं पड़ रही है। थर्ड चीज ये कि सीरीज का जो फील है वो भी काफी बढ़िया लग रहा है। लेकिन वही सारी चीजें आ जाती है कि जो ये अभी तक चीजें दिखाई गई इन चार एपिसोड में वो बहुत ज्यादा पसंद आएंगी केवल उन ऑडियंस को जो कि रोमांस वाली चीजें ज्यादा देखना पसंद करते हैं। इनकेस अगर आप मिस्ट्री लवर हो गए या थ्रिलर लवर हो गए या फिर आपको एक्शन वगैरह देखना पसंद होगा तो शायद जो मेरी फीलिंग्स है शायद आपकी हो सकती हैं। बट गाइस इस पहले याद रखना कि ये सीरीज अभी पूरी तरीके से आई नहीं है। इसका एपिसोड फाइव और सिक्स आज और कल में जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ रिलीज हो जाएगा। एंड then जब इसके आठ एपिसोड आ जाएंगे तो अगर आप चाहते हो तो मैं इसका एक और थोड़ा सा डिटेल रिव्यू करके आपको बता दूंगा, फिर हम लोगों को क्लियर हो जाएगा कि भाई एक्चुअली में ये सीरीज किस तरफ जा रही है। अदरवाइज आपने अगर इस सीरीज को अभी तक देखना स्टार्ट नहीं किया तो मैं आपको ये बोलूंगा कि भाई थोड़ा सा रुक जाओ, सीरीज पूरी तरीके से आ जाए तो इस पर टाइम दो, क्योंकि अगर सीरीज खराब निकली जो कि अभी इनिशियल स्टेज में लग रही है, क्योंकि भाई सीरीज की कहानी में उतना ज्यादा कुछ खास दम नहीं फील हो रहा, प्लस इसकी जो प्रेजेंटेशन है वो उतना एंगेजिंग फील नहीं हो रही। तो अगर बाई चांस ये सीरीज खराब निकली तो आपका सोलह घंटे बर्बाद होगा। तो थोड़ा सा सब्र करो, अगर आपके पास कुछ अच्छा देखने के लिए है तो उससे काम चलाओ, इसको अभी थोड़ा सा अपने विश लिस्ट में या वॉच लिस्ट में होल्ड पे डाल दो। बाकी अगर आप चाहते हो कि इस सीरीज के आठ एपिसोड आने के बाद मैं उसका एक रिव्यू करूं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। और हाँ, आपके क्या ओपिनियन है अभी तक इस सीरीज को लेकर के, जो आपके वैलिड पॉइंट्स है वो लिख करके जरूर बताना।
आप इस एक्टर या एक्ट्रेसेस के फैन हो, आपको बहुत पसंद आ रहे हैं, वो सारी चीजें सब मुझे भी पसंद है, वो सारी चीजें एक नॉर्मल ऑडियंस को भी पसंद आएंगी कि मैं कि भाई मेरा फेवरेट एक्टर है, मैं मुझे सीरीज पसंद आ रही है। तो rowoon जो एक्टर है वो मेरा भी पसंद है, मैंने उसके लगभग लगभग ड्रामास देख रखे हैं एंड एक दो के आपको रिव्यू भी हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो उसकी परफॉर्मेंस या फिर उसकी चार्मिंग पर्सनालिटी पर मैं कमेंट नहीं कर रहा, वो काफी बढ़िया है। मैं सीरीज की राइटिंग एंड इसकी स्टोरी प्रेजेंटेशन प्लस इसकी कहानी पर कमेंट कर रहा हूँ। तो अभी तक इस सीरीज को लेकर के आपके क्या थॉट्स है, एक्टर की परफॉर्मेंस वगैरह आपको कैसी लग रही है, कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना। इस वीडियो देखने के लिए मैं फिर से मिलता हूँ अगले वीडियो में। Till then bye bye.